गेट डाटा पर आपको क्लिक कर देना है। गेट डाटा पर क्लिक कर देने के बाद में देखिए कि पेंडिंग फॉर ई केवाईसी, तो देखिए कि यहाँ पर सब कुछ।
Hello guys, welcome to my technical MBC YouTube channel. तो देखिए गाइस, आज मैं आप लोगों को एक बड़ी अपडेट लेके आया हूं। अगर आपको पता नहीं है तो गाइस आप इस वीडियो को फुल देखने के बाद में आपको सब कुछ पता चल जाएगा। कोई भी आपको नहीं बताएगा गाइस, ये प्रोसेस आपको कोई भी नहीं बताएगा। तो मैं बता रहा हूं, आप लोग वीडियो स्किप मत करिए और फुल देखिए, तभी गाइस आपको पता चल जाएगा। तो देखिए गाइस, ये है मेरा लिस्ट, पीएम किसान का लिस्ट इस तरीके से आता है। तो गाइस ये लिस्ट अगर आपके पास नहीं आया है तो गाइस आप लोग कैसे निकल सकते हो इसको। ई केवाईसी अगर आपका नहीं हुआ है, आपका बार बार पैसा नहीं आ रहा है पीएम किसान पर, आपका लिस्ट में नाम है ऑलरेडी, न्यू रजिस्ट्रेशन भी आप लोग नहीं कर पा रहे हो, तो गाइस इस परिस्थिति में अगर आपको ये सारा कुछ प्रॉब्लम अगर झेलना पड़ रहा है तो गाइस आपको मैं अभी सारा कुछ डिटेल्स इस वीडियो के अंदर मैं सिखाने वाला हूँ। वीडियो पर बने रहिए। अगर आपका ई केवाईसी नहीं हुआ है, अगर आपका स्पेलिंग रॉन्ग है, अगर आप लोग कुछ सुधार करना चाहते हो अपना केसीसी में, तो गाइस पीएम किसान पोर्टल पर अपना जो भी है आधार कार्ड में नेम अलग है और पहले जो भी आपने पहले किया था उसमें अलग है, तो वो सारा कुछ डिटेल्स दिखाऊंगा।
सबसे पहले आपको पीएम किसान पोर्टल पर जाना है। सबसे पहले इस पोर्टल पर, ये आप लोग देख सकते हो, ये पोर्टल पर आपको जाना है। और सबसे पहले ये देखिए गाइस, गारंटी के साथ आपको six thousand, six thousand rupees per year आपको मिल रहा है। तो गाइस अभी रिसेंटली एक अपडेट भी आया था, थ्री थाउजेंड रुपीज़ का ट्वीट आया था। गाइस मैं आप लोगों को कंप्लीट दिखाऊंगा। अभी यहाँ में थ्री थाउजेंड ऐड होके आने वाला है। अगर ये होता है तो गाइस आपका टोटल मोदी सरकार की गारंटी मतलब पीएम किसान लाभ आपको नाइन थाउजेंड रुपीज मिल सकता है। तो देखिए गाइस नाइन थाउजेंड रुपीज आपको मिलता है। तो देखिए गाइस इसको मैं कट कर रहा हूं। सबसे पहले आपको यहां पर आना है। यहां पर आने के बाद में पहले ही लिखा है गाइस, आप लोग देख सकते हो E K Y C is mandatory for PM Kisan registered farmer. अगर आप लोग ये जो लिखा है इसको नजरअंदाज करते हो तो गाइस आपको कभी भी नहीं मिलेगा, कभी भी नहीं मिलेगा। यहाँ में बताया गया है OTP base e KYC is available on PM Kisan portal, but ये ओटीपी बेस से कभी कभी नहीं होता है। और अगर नहीं होता है तो गाइस आपको पोर्टल यहाँ पर लिखा गया है नियरेस्ट सीएससी सेंटर में भी connected for biometric based e KYC, तो ये आपको समझ लेना है गाइस सबसे पहले। और अगर आपका कुछ भी मिस्टेक हुआ है आपका आधार कार्ड में तो guys name correction as per the Aadhaar यहाँ में लिखा गया है गाइस, आप लोग ये पोर्टल पर आइए और करिए, आपका इजीली बन जाएगा। तो यहाँ पर आके आप लोग करेक्शन करिए। और देखिए गाइस अभी सबसे पहले अगर आपका कुछ प्रॉब्लम है, नो your status पर जाके आप लोग रजिस्ट्रेशन नंबर देके सब कुछ डिटेल्स में चेक कर सकते हो। ये तो ये तो मैंने बता दिया। अभी गाइस आप लोग अपना पीएम किसान का जो भी है पेंडिंग जो भी है आपका ई केवाईसी नहीं हुआ है तो गाइस आप लोग कैसे देख सकते हो। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले एक्सटर्नल लिंक लॉगिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, एक्सटर्नल लॉगिन पर जाना है और यहाँ पर सीएससी लॉगिन पर सिंपली क्लिक कर देना है। सीएससी लॉगिन पर क्लिक कर देने के बाद में अगर आपके पास सीएससी आईडी नहीं है तो गाइस नियरेस्ट जो भी है सीएससी सेंटर वहां पर जाइए, आपका कंप्लीट जानकारी वहीं पर मिल जाएगा, आपको कंप्लीट वहां पर डिटेल्स में समझा दिया जाएगा। तो गाइस जाइए नियरेस्ट सीएससी सेंटर पर, अगर नहीं है तो, अगर है आप भेली हो एक, आप सीएससी चलाते हो, सीएससी सेंटर है आपके पास, तो गाइस आपके लिए भी ये मैं बता रहा हूँ। तो देखिए गाइस यहाँ पर फार्मर रजिस्ट्रेशन है, यहाँ पर फार्मर रजिस्ट्रेशन पर आपको जाके नया रजिस्ट्रेशन पीएम किसान में नाम भर्ती कर सकते हो। और एडिट फार्मर डिटेल्स, अगर आपका कुछ भी गलत हुआ है तो गाइस आप लोग यहाँ से फिर से एडिट कर सकते हो। लैंड डिटेल्स आपका जो भी है वो, उसके बाद में आपका जो भी है आधार, आधार कार्ड का और दाग नंबर वगैरह वगैरह। तो देखिए गाइस यहाँ से आप एडिट कर सकते हो। उसके बाद में इंटर अपडेट आधार नंबर, तो देखिए गाइस अगर आपका पहले आधार कार्ड दूसरा था अभी दूसरा है तो गाइस यहाँ से आप लोग आधार कार्ड अपडेट कर सकते हो। और बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन, यहाँ से आप लोग बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में देखिए guys biometric based e KYC, all CSC centre should upgrade your RD service to the latest version and clear and catch. तो देखिए कि सभी, सभी सीएससी वैली को मतलब क्या करना पड़ेगा, अपग्रेड करना, अपग्रेड करना पड़ेगा जो कि आरडी सर्विस को, मतलब जो भी है आपके सर्विस मंत्रा मॉर्फो जो भी है। तो गाइस लेटेस्ट वर्जन आप लोग डाउनलोड करिए, उसके बाद में इजीली हमें कनेक्टेड हो जाएगा। उसके बाद में आधार कार्ड नंबर दे देना है, उसके बाद में इमेज टेक्स्ट, उसके बाद में सर्च पर क्लिक कर देना है, आपका बायोमेट्रिक बेस ई केवाईसी वहाँ पर, वहाँ पर फिंगरप्रिंट देने के लिए बोलेगा, फिंगरप्रिंट लगा लीजिए, आपका बायोमेट्रिक ई केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए गाइस अभी सबसे मेन बात, तो देखिए गाइस यहाँ पर रजिस्टर स्टेटस रजिस्टर फार्मर बोल के है, तो गाइस यहाँ पर आप लोग फार्मर का डिटेल्स चेक कर सकते हो, स्टेटस चेक कर सकते हो। अगर आपका पीएम किसान में ई केवाईसी हुआ है या तो आपका पेंडिंग है तो गाइस वो देखने के लिए सबसे पहले रिपोर्ट पर आना है। रिपोर्ट पर आने के बाद में ई केवाईसी पेंडेंसी रिपोर्ट, तो देखिए गाइस ई केवाईसी पेंडेंसी रिपोर्ट है। उसके बाद में यहाँ में A B P S not ready count KYC pendency report पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। ई केवाईसी पेंडेंसी रिपोर्ट पर क्लिक कर देने के बाद में मैं एक एक करके आप लोगों को बता रहा हूँ। गाइस वीडियो पर बने रहिए और बिना स्किप किए आप लोग ये वीडियो फुल देखिए, तभी गाइस आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगा। तो देखिए गाइस यहाँ पर आपका स्टेट आएगा जो भी है और यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट आएगा, आपको जस्ट सेलेक्ट करना है आप शहर में रहते हो या तो आप लोग गाँव में रहते हो। तो अगर शहर में रहते हो तो गाइस आपको अर्बन पर क्लिक कर देना है और अगर आप लोग गाँव में रहते हो तो गाइस आपको रूरल पर सिंपली क्लिक कर देना है। इस तरीके से क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में आपका सब डिस्ट्रिक्ट जो भी है सब डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करने के लिए आएगा, तो सब डिस्ट्रिक्ट, सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करिए। और ये सिलेक्ट कर देने के बाद में देखिए कि ब्लॉक आएगा आपका जो भी है सब, सब डिस्ट्रिक्ट के अंदर में जो भी ब्लॉक है ब्लॉक ऑफिस, तो देखिए कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। और इस तरीके से आपको सिलेक्ट कर देना है। आप कहीं से भी आप लोग अगर बिलोंग कर रहे हो आपको इसी तरीके से करना है, कंप्लीट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो देखिए कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो विलेज, अभी लास्ट में आएगा विलेज। तो गाइस गांव का नाम आपको तो पता ही है, तो गाइस आपका गांव का नाम जो भी है वो दे दीजिए। तो सिंपली देखिए इसमें कोई भी एक करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ।
तो ये तो देखिए गाइस ये मैं कर दिया, मैंने ये सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद में आपको क्या कर देना है, यहाँ में गेट डाटा बोल के गाइस, गेट डाटा पर आपको क्लिक कर देना है। गेट डाटा पर क्लिक कर देने के बाद में देखिए पेंडिंग फॉर ई के वाई सी, तो देखिए गाइस यहाँ पर सब कुछ का नाम आ चुका है। आप लोग देख सकते हो कितना लोगों का यहाँ में पेंडिंग है। तो गाइस इन लोगों को अभी ये लोग फिर से नया अप्लाई भी नहीं कर सकते हैं और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर एक ई के वाई सी नहीं करते हैं ये सभी लोग, तो गाइस उनको पैसा भी नहीं मिलता है। तो गाइस यही एक रीजन है, बहुत सारा को ये पता नहीं है। तो देखिए गाइस सबसे पहले ये चेक कर लेना है एक बार। तो आप लोग देखिए यहाँ पर जो भी है नाम इतना सारा का यहाँ पर क्या है गाइस, आप लोग देख सकते हो one ninety one, one ninety one ये गांव का 191 लोगों का मतलब ई के वाई सी पेंडिंग है, अभी तक नहीं हुआ है। आप लोग ये एक बार चेक करिए, आपका नाम भी इस तरीके से यहाँ पर आ सकता है। अगर आया हुआ है तो गाइस आपको क्या कर देना है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन पर जाना है। और अगर आपका, आपके पास सीएससी नहीं है तो गाइस आप लोग नियरेस्ट सीएससी सेंटर पर जाइए, वहाँ पर करिए, वहाँ पर आपका इजीली वो लोग कर देंगे। आपको थोड़ा बहुत चार्ज आपको वहाँ पर देना पड़ेगा, बट जो भी आपका जितना साल से आपका रुका हुआ है पैसा वो सब कुछ आपका बैंक अकाउंट पर इजीली मिल जाएगा, सुरक्षित तरीके से मिल जाएगा। तो देखिए गाइस अभी ये कर देने के बाद में आपका कंप्लीट काम खत्म। तो देखिए guys ABPS not ready, ABPS not ready count. तो देखिए गाइस एबीपीएस का मतलब है guys Aadhaar payment bridge system, Aadhaar payment bridge system यहाँ पर रेडी नहीं हुआ है, मतलब जिन जिन का नहीं हुआ है तो गाइस आप लोग देख सकते हो यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में देखिए गाइस तो इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अभी गाइस आपको क्या कर देना है, ABPS not ready count, तो यहां पर देखिए गाइस अपना स्टेट सेलेक्ट करना कर लेना है। सबसे पहले देखिए गाइस स्टेट, सारा कुछ स्टेट यहाँ में आपको देखने को मिल जाएगा। इंडिया में जितना भी स्टेट है आप लोग देख सकते हो यहाँ पर 36 state available on PM Kisan portal. तो देखिए गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर है आसाम, तो जो भी है आपका बिहार है तो बिहार, छत्तीसगढ़ है तो छत्तीसगढ़, दिल्ली, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, झारखंड, कर्नाटका, केरला, लद्दाख, लक्षद्वीप। तो देखिए इस तरीके से आया हुआ है। आप लोग अपना हिसाब से सिंपली क्लिक कर देना है। मान लीजिए मैं आसाम सेलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद मैं आसाम सेलेक्ट कर देने के बाद जो भी है आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के लिए आएगा, जो आप लोग सेलेक्ट करोगे उसी का डिस्ट्रिक्ट। तो देखिए डिस्ट्रिक्ट कितना है आसाम में, तो देखिए इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। अभी ये सारा कुछ आपको देखना है आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो सबसे पहले आपको वो चेक कर लेना है। तो देखिए कि डिस्ट्रिक्ट में सेलेक्ट कर चुका हूं। उसके बाद में आएगा आपका सब डिस्ट्रिक्ट, जो भी है आपका सब डिस्ट्रिक्ट वो आप लोग सेलेक्ट करिए।
सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देने के बाद में आपका आएगा अभी विलेज नेम। तो गाइस प्रोसेस बहुत अच्छे तरीके से हमें दिया गया है, आप लोग देख सकते हो। विलेज नेम जो भी है आप लोग सिंपली क्लिक कर दीजिए। विलेज नेम क्लिक कर देने के बाद में इस तरीके से आपका एक एक्सेल फाइल डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए गाइस डाउनलोड हो जाने के बाद में आपको फाइल पर क्लिक कर देना है। फाइल पर क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो विलेज वाइज डिटेल्स। तो गाइस गाँव तो देख सकते हो गाइस इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। अभी यहाँ पर सारा कुछ डिटेल्स में दिया गया है और रजिस्ट्रेशन नंबर भी दिया गया है। अगर आपको इस रजिस्ट्रेशन पर कुछ प्रॉब्लम है आपको चेक कर लेना है। तो गाइस इसको कॉपी कर लेना है। तो देखिए गाइस मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोग को दिखा रहा हूँ। ये कॉपी कर देना है। कॉपी कर देने के बाद में आपको सिंपली जाना है आपका जो भी है पोर्टल पर, और अभी आपको पीएम किसान पोर्टल पर फिर से ओपन करना कर लेना है। ओपन कर देने के बाद में अभी आपको चेक करना है नो योर स्टेटस। देखिए गाइस नो योर स्टेटस मैंने अभी थोड़ा देर पहले आप लोगों को बता दिया। नो योर स्टेटस पर जाना है और नो नो योर स्टेटस पर जाने के बाद में इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर, तो देखिए गाइस रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आपको सिंपली दे देना है। उसके बाद में ये कैप्चर यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो देखिए बाद में कैप्चर देने के बाद में गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। OTP will be send to your e K Y E K Y C register mobile number. तो गाइस आपका मोबाइल नंबर पर जाएगा एक ओटीपी, गेट ओटीपी पर सिंपली क्लिक कर देना है। OTP has been sent at mobile number इतना। तो देखिए गाइस इतना मोबाइल नंबर में ओटीपी जा चुका है। अभी आप लोग यहाँ से चेकआउट कर सकते हो अपना बैंक Seeding Status, आप आपका लैंड का स्टेटस, उसके बाद में आपका और ई के वाई सी भी यहाँ पर मिल जाएगा। तो गाइस इस तरीके से आप लोग अच्छे तरीके से कर सकते हो। I hope guys ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी समझ में आया। तो गाइस अगर आपको समझ में आया तो गाइस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जितना हो सके कर दीजिए, मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए गाइस आज का वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।